क्लास टेंथ बेटा आज नेक्स्ट चैप्टर हम शुरू कर रहे हैं। चैप्टर नंबर टू चैप्टर का नाम है acid base and salt. Acid और बेस क्या होते हैं इसके बारे में हमने लोअर क्लासेस में भी पढ़ रखा है, थोड़ी सी इस चीज़ को रिवाइज़ करेंगे। एक आइडेंटिफिकेशन जो हमने पढ़ी थी अपनी लोअर क्लासेस में कि किस तरह से आप आइडेंटिफाई कर सकते हो एसिड क्या होते हैं, बेस क्या होते हैं। तो एसिड जो होते हैं वो सॉर या खट्टे होते हैं टेस्ट में, और जो बेस होते हैं डेट are bitter या फिर कड़वे होते हैं टेस्ट में। तो टेस्ट करके हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि कोई मटेरियल जो है वो एसिड है या फिर बेस है। बट हर बार एसिड या बेस को आइडेंटिफाई करना टेस्ट करके पॉसिबल नहीं हो पाता। तो हमारे पास कुछ और भी मेथड्स हैं जिससे आप आइडेंटिफाई कर सकते हो कि ये मटेरियल एसिड है या फिर बेस है। उनमें से एक मेथड है that is litmus solution. अगर लिटमस सोल्यूशन के अंदर आप एसिड या बेस ऐड करते हो तो ब्लू लिटमस जो है वो रेड हो जाता है अगर आप एसिड को ऐड करते हो। तो एसिड की वजह से जो है ब्लू लिटमस का कलर जो है वो रेड हो जाता है। सिमिलरली अगर आप के पास बेस है तो बेस जो है वो रेड लिटमस को ब्लू कर देता है। तो इस तरह से आप आइडेंटिफाई कर सकते हो कि मटेरियल जो है वो एसिड है या बेस है। अगर लिटमस सोल्यूशन का कलर रेड हो जाता है this means कि वो मटेरियल जो है वो एसिडिक है, और अगर लिटमस सोल्यूशन का कलर ब्लू हो जाता है this means कि वो मटेरियल जो है वो बेस है। इसके अलावा एक और जो इंडिकेटर हम यूज़ करते हैं एसिड या बेस को आइडेंटिफाई करने के लिए that is turmeric, जिसको हम हल्दी बोलते हैं। तो हल्दी का कलर जो है वो बेस के अंदर चेंज हो जाता है। सपोज़ करो कि आपके पास किसी कपड़े के ऊपर हल्दी का दाग लगा हुआ है, जब आप उसको धोते हो तो आप ऑब्ज़र्व कर सकते हो कि उसका कलर जो हल्दी का दाग का कलर है वो रेडिश ब्राउन हो जाता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि सोप सोल्यूशन जिसके अंदर हमने कपड़े को डिप किया हुआ है that is basic in nature, और उस बेस की वजह से जो है वो हल्दी का कलर जो है वो रेडिश ब्राउन दिखना शुरू हो जाता है। जब हम उस कपड़े को धो देते हैं, साबुन निकल जाता है उस कपड़े के बीच में से, तो वही दाग का रंग जो है वापस येलो बन जाता है। तो इसके अलावा कुछ आपके पास सिंथेटिक इंडिकेटर्स भी हैं जिससे आप आइडेंटिफाई कर सकते हो कि वो मटेरियल जो है वो एसिड है या बेस है। उनमें से एक नाम है जो हो मिथाइल ऑरेंज और फिनोप्थिलीन। आप इन दोनों इंडिकेटर्स के साथ आइडेंटिफाई कर सकते हो कि मटेरियल एसिड है या फिर बेस है।
नेक्स्ट इसके बाद हम यहाँ पर जो कुछ प्रॉपर्टी बिहेवियर्स के बारे में बात करेंगे एसिड और बेस की। उनमें से आपके पास एक जो प्रॉपर्टी है उसको हम स्टडी कर रहे हैं, that is how do acid और base react with metal. Metal के साथ एसिड या फिर बेस किस तरह से रिएक्ट करते हैं। तो इस चीज़ को स्टडी करने के लिए आपकी बुक में एक एक्टिविटी शो की हुई है। वो एक्टिविटी क्या है कि आपके पास टेस्ट ट्यूब आप लोगे, उस टेस्ट ट्यूब के अंदर जिंक के कुछ टुकड़े डाल लोगे और उसके साथ ही आप सल्फ्यूरिक एसिड उसके अंदर ऐड करोगे। तो ऐसा करने पर आप ऑब्ज़र्व करोगे कि जो जिंक सोल्यूशन और एसिड के रिएक्ट करने के बाद कुछ बबल्स बनेंगे, गैस प्रोड्यूस होगी। उस गैस को हम डिलीवरी ट्यूब की हेल्प से दूसरी साइड पर लेके जाएँगे। तो ये जो गैस प्रोड्यूस हो रही है, आप आइडेंटिफाई किस तरह से कर पाओगे कि ये कौन सी गैस है। उसको आइडेंटिफिकेशन के लिए आप क्या करोगे कि एक कैंडल या माचिस की तीली लेकर उसके जो गैस के बुलबुले निकल रहे हैं उसके पास लेके जाओगे। You will observe कि जो बुलबुलों में से जो गैस है वो बड़ी जल्दी से जल जाएगी और जलने के बाद पॉप साउंड प्रोड्यूस करेगी। तो ऐसा किस वजह से हो रहा है? उसका कारण ये है कि जो गैस प्रोड्यूस हो रही है that is hydrogen. Hydrogen gas जो है हाईली इनफ्लेमेबल होती है, जल्दी से जलती है। यही कारण है कि जब उसके पास कैंडल, जलती हुई कैंडल या माचिस की तीली हम लेके जाते हैं तो वो जलने के साथ, जल्दी से जलने के साथ आवाज़ प्रोड्यूस करती है। तो यहाँ से एक चीज़ आपको जो क्लियर हो रही है that is zinc और हाइड्रोक्लोरिक हाइड्रो सल्फ सल्फ्यूरिक एसिड, इन दोनों को मिलाने के बाद हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस होती है। तो ये सिर्फ जिंक या फिर सल्फ्यूरिक एसिड के साथ नहीं होता है, एक्चुअल में किसी भी मेटल के साथ एसिड को जब हम रिएक्ट करते हैं तो उस केस में आपके पास जो है वो हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस होगी। तो एसिड और मेटल को मिलाने पर आपके पास एक सॉल्ट प्रोड्यूस होगा और उसके साथ हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस होगी। इसके अलावा आपके पास बेस की अगर हम बात करते हैं तो जहाँ पर एक एग्जांपल दे रखी है सोडियम हाइड्रोक्साइड, उसको अगर आप जिंक के साथ मिलाते हो तो सोडियम जिंक जिंकेट बनता है और साथ में हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस होती है। तो एसिड और मेटल को मिलाने पर भी आपके पास हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस हुई थी। यहाँ पर बेस के साथ मेटल को मिलाने पर भी हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस हो रही है, बट हाइड्रोजन गैस बेस के साथ हर मेटल के साथ जो है वो पॉसिबल नहीं हो पाती है। किसी आपके पास मेटल के साथ जो है हाइड्रोजन बेस को ऐड करने पर हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस होगी, पर किसी भी मेटल के साथ ये प्रोड्यूस नहीं होगी। बट अगर आप मेटल और एसिड की बात करते हो तो हमेशा मेटल और एसिड के रिएक्शन होने पर हाइड्रोजन गैस ही प्रोड्यूस होगी, बट बेस के, बेस के साथ अगर मेटल को रिएक्ट करवाते हो तो समटाइम हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस होगी और समटाइम जो है हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस नहीं होगी। तो ये एक प्रॉपर्टी जो आपने याद रखनी है और इस रिएक्शंस को भी आपने याद रखना है कि ऑलवेज हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस होगी मेटल और एसिड के साथ, and in some special cases, in some cases of metal, base के साथ रिएक्ट करने पर भी हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस होती है। तो इतना बेटा हम आज करेंगे, उसके बाद जो है नेक्स्ट हम अपनी अगली क्लास में करेंगे। इसको अपनी कॉपीज़ के ऊपर नोट करना है आपने।